नमस्कार, VIP इंडिया में आपका स्वागत है आज के हिंदी आडियो आटकल में D.L.A. सिच्छा दिकदर संती रिती सिमेश्टर से समावे सी सिच्छा अध्याय दो विशिष्ट आप सकता वाली बालक तो आपको इसमें पहले ही चेप्टर में बताया गया है कि विशिष्ट किसे कहते हैं जिसमें कुछ विशिष्टा हो चाहे वह पढ़नें बहुत तेजो या फिर बहुत कमजोर हो जिसमें कुछ विशिष्टा नजर आती हो समाजिक अस्तर से भी बालक वन्चित हो जाते हैं और वन्चित का अर्थ होता है जिसे वांचित वस्तु प्राप्त ना हुई हो या फिर प्राप्त करने से रोका गया हो धोखा खाया हुआ या ठगा हुआ मलब उससे प्रे हो जाना समाजिक रूप से वांचित बालक वे होते हैं जो गरीबी आसिचित परिवार की खराब इस्थिति के कारण वांचित रह जाते हैं जैसे कि समाजिक रूप से निम्न जिसे इसमें आ सकते हैं जाती वर्ग या धर्म के अधार पर संस्कृति अस्तर से निम्न घर का बिगड़ा माहोल वा सुबदाओं का अभाव पडोस वा सभी साथियों का दूस परभाव समवे आत्मक रूप से आईश्थिर होते हैं और अपवंचित का अर्थ भी जान लेते हैं अपवंचित बालक का अर्थ जम्ड के उपरांद से ही बालक निरंतर विक्सित होता है यह विकास वंसानुकरम के परभाव के अंतरगत वातारण के अधार पर होता है वातौरन का गुड़ात्मक परभाव बालक के विकास में सहायक होता है परतेग बालक का अधिकार है कि वह अपना विकास प्राप्त अभिविरित्ती और योगताओं की सीमा तक करे और सिच्छा का उद्देश है कि बालक का विकास पूर्टा हो कुछ बालक ऐसे होते हैं जो स सुबदाओं के छेत्र में समान बालक से कम होते हैं ये विविन परकार की सुबदाओं जैसे कि आर्थिक, समाजिक, सांस्कृतिक से वन्चित रह जाते हैं यथा भासा, धर्म, जाती, छेत्र, वर्ड, लिंक के कारण अब वन्चित रह जाते हैं इन सुबदाओं के में गतिरोध आ जाती है और इसी कारण वह डरने लगता है फिर आगे जान लेते हैं आर्थिक रूप से वंचित बाल को जैसे गरीबी वा आर्थिक असमानता के कारण आर्थिक रूप से निम्ण परिवार में खाने वा रहने का अभाव बिद्याले जाने में आसमर्थ वा ब वंचित बालक निम्न सैच्छी को बलब्दी होता है अंतरमुकी वा समवेग आत्मक रूप से अश्थिर होते हैं आत्म प्रेम वा परदेर्शन की भावना परबल होती है समस्या का समधान नहीं कर पाते और सुरच्छा की भावना से पीड़ी तथा बिद्याले में समायू अचित इसमीर्ति वा रूची के परभाव के कारण ना पढ़ पाना और आगे जान लेते हैं पिछड़ा बालक कौन होता है पिछड़े का साब्दिक अर्थ होता है अपने कार में अपने समान साथियों से पीछे रह जाना परंतु सिच्छा के संबंद में इसका अर्थ है छातर जब अपनी आयू के अनुरूप कच्छा में ना होकर उसे पीछे रहता है तो उसे हम पिछड़ा हुआ बालक कहते हैं चाहे वा अपनी कच्छा में कितना होसियार क्यूं न हो इस रिष्टी से एक दस वर्ष यह बालक यदि तीसरी कच्छा में पढ़ता है तो हमें उसे पिछड़ा हुआ कहेंगे बहले ही हुआ अपनी कच्छा में सबसे होस्यार क्यों ना हो पिछड़े बालक की पहचान कैसे होती है पिछड़े बालक की पहचान उदारण स्वरूप इस परकार समझे माल लीजिए किसी छात्र की आयू 14 वरसे उसकी आयू के अनुसार उसे नवी कच्छा में होना चाहिए परन्तु यदिवा छात्र छट्वी शात्वी या आठ्वी कच्छा में है अत्वा नवी कच्छा में है तो परन्तु नवी कच्छा के मद्ध सत्र में भी यदिवा आठ्वी कच्छा का कार करने में भी असमर्थ हैं तो उसे हम सैच्छिक द क्रिष्टी से पिछड़े पन को पहचानने के लिए यह देखने का परियास करना चाहिए कि आपके द्वारा पूछे गए प्रस्णों अत्वा उनके सामने रखी गई समस्याओं का समधान कौन बालक की सीमा तक कर पाता है। त्रेमासिक, अर्दवार्षिक, यह वार्षिक परिच्छाओं में उसे समान से अधिक अंक मिले हैं या कम, कच्छा में किसी बात का उत्तर देने के लिए उससाहित होता है या नहीं, यह देखने के पश्चात यह देखिए कि यदि वह बालक कच्छा कार करने में असमर्थ है कोई बात उसकी समझ में देर से आती है समानता, हीन भावना, सिर्ष दबा रहता है किस भी परिच्छा में अच्छे अंग प्राप्त नहीं करता पढ़ाई में रूची नहीं लेता ये लच्छड मिले तो यह समझ लीजिए वह चात्र पिछड़ा हुआ है और यदि उप्रोक्त बातें कच्छा के अधिकतर छात्रों में पाई जाए तो वह कच्छा में पिछड़ी हुई कही जाएगी परिच्छा द्वारा पिछड़पन की पहचान कैसे की जाए तो आईकू छमता यानि बुद्धी लब्दी द्वारा की जाए इस परकार पर तीभा संबनता की पहचान हमने बुद्धी लब्दी आईकू को माप कर की थी ठीक उसी परकार पिछड़पन की पहचान के लिए हमें विध्यारति को सैचिक लब्दी को मापना होगा. सैचिक लब्दी बिद्यार्थी की आयू के अनुसार सभी पिश्यों में उसी लब्दी का आउसत है अर्थाथ सैचिक द्रिष्टी से बालक या बिद्यार्थी के अरजन को ही सैचिक लब्दी कहते हैं सैचिक लब्दी ग्याद करने का सूत्र होता है सैच्छिक लब्दी, सैच्छिक आयू बटे, वास्तिविक आयू गुडे सव यानि कि सैच्छिक लब्दी को ग्याद करने के लिए पहले सैच्छिक यानि कि जिस कच्छे में ओपन रहा है वो कितने आयू तक सीमित होता है अब बटे में वास्तिविक आयू क्या है फिर गुड़े साव कर देंगे जो आता है उसका सहचिक लब्दी कहलाएगा इसमें वास्तिविक आयू जो जन्व तिथी से ग्याद की जात सकती है सहचिक आयू निकालने का सूत्र इस परकार है सहचिक आयू यानि कि विभिन विश जो में साफल्ले आयू का यूग अबटे कुल विस है। जो में साफल्ले लबदे सैचिक आयू बटे मानसिक आयू गुडे सव। जो में पाठ करम से लाव उठाने में आसमर्थ। समान सिच्छण बिदियों द्वारा सिच्छा गरहन करने में विफल मंद बुद्धी, समान बुद्धी या अतिसरेष्ट बुद्धी का परमाण। मानसिक रूप से आववस्थित और आसमयोजित व्यभार। बुद्धी परिच्छाओं में निमने बुद्धी लबदी 90-110 तक होती है। बिद्ध्याले कार में समान बालकों के समान परगती करने की योगता, अपनी और उसे नीचे की कच्छा का कार करने में आसमर्थ। पिछड़े बालकों की पहचान किस परकार कर सकते हैं पहला है निरच्छण द्वारा दूसरा है परिच्छण द्वारा निरच्छण करके भी आप पिछड़े बालकों की पहचान कर सकते हैं परिच्छण द्वारा भी कर सकते हैं पिछड़े पन दो परकार की होती हैं एक वेक्तिगत होता है इन जिसे इंडिविजिवल कहते हैं दुसरा सामूहिक यानि गुरूप होते हैं पिछड़े पन दो परकार की होते हैं वेक्तिगत सामूहिक अब वन्चित बालकों के तीन परकार होते हैं समाजिक रूप से वन्चित बालक दुसरा है आर्थिक रूप से वन्चित बालक दुसरा है सैचिक रूप से वन्चित बालक पिछडे बालकों की पहचान निरच्छन द्वारा तथा परिच्छन द्वारा होता है सारीरी विकलानता कितने परकार की होती है तो सारीरी विकलानता चार परकार की होती है नमबर एक विकलानता है सरवण बाधित बालक दुसरा है दृष्ट बाधित बालक तिसरा है वाड़ी बाधित बालक चौथा है अस्ति बाधित बालक यानि की सरवण का मतलब होता है सुनना यानि कान से द्रिष्टी यानि आख से तिसरा यानि वाड़ी यानि मुक्ष से चौथा यानि अस्थी यानि की पैर कना होना हाथ कना होना अपवअचन की परिभासाएं इस परकार है ओल्मेन के अनुसार अपवअचन निम्नस्थरी जीवन दसा या अलगाओ को घोसित करता है जो कि कुछ व्यक्तियों को उनके समाज की संस्कृति उपलब्दियों में भाग लेने से रोपता है और गार्डन के अनुस्वार गार्डन क्या गहते हैं इनके बारे में आप वंचन वाले जीवन की उद्धी पगदसाओं की नियुनता है यह चेप्टर समाप्त होता है धन्यवाद इस आईडियो आटकल को सुनने के लिए ऐसे ही आईडियो आटकल सुनने है तो इस चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लें हाँ और एक बात है कि आप अगर थोड़ा बहुत सुनते रहेंगे तो आपको इसके बारे में कुछ न कुछ जानकारी होती रहेगी और यह कोई टप नहीं है आप एक बार सुन लीजिए फिर समझ जाएंगे कौन सा प्रस्न किस परकार होगा तो आप इसके अनुसार कुछ भी लिख सकते हैं पर लिखना जरूर है धन्यवाद इस आडियो आटकल को सुनने के लिए इस चैनल को अगर सुनना है तो सस्क्राइब जरूर कर लिजिएगा धन्यवाद